StreetBuzz NEWS में आप सभी दर्शकों का स्वागत है और मैं हूं प्रतिमा शाह।
औरंगाबाद में आज तीन दिनों से लापता किशोर का शव नहर से बरामद हुआ है। किशोर का शव दाऊदनगर थाना क्षेत्र के अगनूर नहर से बरामद किया गया है। मृतक की पहचान 14 वर्षीय रोशन कुमार जम्होर थाना क्षेत्र के पैठारी गांव निवासी दिलीप सिंह के बेटे के रूप में हुई है। घटना के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। मृतक किशोर दाऊदनगर शहर में किराए के मकान में रहकर ज्ञान गंगा स्कूल में पढ़ाई करता था। जानकारी के अनुसार रोशन कुमार आठवीं क्लास का छात्र था और खेलने के लिए 17 फरवरी को दोपहर तीन बजे अशोका हाई स्कूल के मैदान में गया था। तब से ही वो लापता हो गया। काफ़ी खोजबीन के बाद भी जब रोशन का कुछ पता नहीं चला तो रोशन के पिता दिलीप सिंह ने गुमशुदगी का सनहा दाऊदनगर थाने में दर्ज कराया था। पुलिस ने भी रोशन की बरामदगी को लेकर जगह जगह छापेमारी की, लेकिन उसका कुछ भी पता न चल सका। परिजनों ने आरोप लगाया है कि उसकी नृशंस हत्या कर शव को नहर में फेंक दिया गया है। घटना के विरोध में परिजनों ने दाऊदनगर शहर के भखरुआ चौक को जाम कर दिया। चारों तरफ वाहनों की लंबी कतार लग गई। लोगों को आवागमन करने में काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। सड़क जाम की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और लोगों को समझाया। इसके बाद सड़क जाम को हटाया गया।
देश दुनिया की खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए स्ट्रीट बस। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।